इंसान जितना बड़ा नजर आता है बड़ी बड़ी बातों में, कास उतना ही नेक होता अपनी नियत और इरादों में, हम जिन्हें अपना समझ कर सब बोल जाते हैं, पता नहीं क्यों वही हमें अकेला छोड़ जाते हैं, ये ही तो है खासियत जिंदगी की, कर्ज वो भी जिंदगी गुजरने लगी है, अब तो किस्तों पर, ये कुछ ग्राम का मोबाइल भाड़ी पड़ गया है रिस्तों पर, माफी मांगने से कभी ये सावित नहीं होता, कि हम गलत और वो सही है, माफी का असली मतलब है, कि हम में रिस्ते निभाने की काविलियत उनसे है, तारीफ किये बिना कोई खुष होता नहीं, और जूट बोले बिना किसी की तारीफ होती नहीं, वो करीब ही ना आये तो इजहार क्या करते, खुद बने निसाना तो सिगार क्या करते, मढ गए पर खुली रखी आखे, इस से ज्यादा किसी का इंतजार क्या करते, बिमार जबकि पैसा कच्छुए की तरह आता है और खर्गोश की तरह जाता है लोगों का क्या है वो तो कुछ भी बोल कर निकल जाते हैं जब हालात बदलते हैं तो लोगों के बोल भी बदल जाते हैं कुछ लोग आस्वो की तरह होते हैं पता ही नहीं चलता साथ दे रहे हैं या साथ छोड रहे हैं अधिक दूर देखने की चाहत में बहुत कुछ पास से गुजर जाता है लोगों को भरपूर सम्माम दीजीए इसलिए नहीं कि ये उनका अधिकार है बलकि इसलिए कि आप में स लोग कहते हैым कि किसी के चले जाने से जिंदिगी अधूरी नहीं होती मकड़ ये भी सच है कि लाखों मिल जाने से उस सक्स की कमी पूरी नहीं होती पेट में गया जार सिर्फ एक ब्यक्ति को मारता है और कान में गया जार सैकरो रिस्तो को मारता है पडिंदे सुक्र गुजार है पतजर के वी साहब इनके कहां से लाते अगर हमेशा बहार ही रहती इनसान के खामोशी को समझना सीखो बातों को नहीं क्योंकि एक बात के तो हजारों मतलब होते हैं जब इनसान नए लोगों से मिलता है तो पुढाने लोगों को भूल जाता है लेकिन जब नया इनसान दिल दुखाता है तो याद पुढाने ही आते हैं अक्सर गलत इनसान पे भरोजा करने के बाद ही सही इनसान को पाचानने की समझ आती है जब किसी का दोगला चेहडा सामने आता है ना सचमुच तब उस पर नहीं अपने आप पर गुस्सा आता है जिंदगी को कभी तो खुला छोड़ो क्योंकि बहूत संभाल कर रखी चीज वक्त पर नहीं मिलती जिंदगी हमें कई बेहतरीन दोस्त दे सकती है लेकिन सच्चे दोस्त हमें बेहतरीन जिंदगी दे सकते हैं एक साथ चार कंधे देखकर मुर्दे के मन में एक विचार आया एक ही काफी था अगर जीते जी सहारा मिला होता जीना है तो उस दीपक की तरह जीओ जो बादसा के महल में भी उतनी ही रोशनी देता है जितनी किसी गरीब की जोपड़ी में कहीं जिद पूरी कहीं जरूरत भी अधूरी कहीं सुगंद भी नहीं कहीं पूरा जीवन कस्तूरी मिर्तिव के बाद यही है करवा सच पत्नी मकान तक समाज समसान तक पुत्र अगनी दान तक और केवल आपके कर्म भगवान तक गलत होकर खुद को सही सावित करना उतना मुश्किल नहीं जितना सही होकर खु कुछ है मुझे को भी तीर की तरह मगर खामोस रहता हूं मैं अपनी तकदीर की तरह छोटी-छोटी खुशियां ही तो जीने का सहारा बनती है ख्वाहिशों का क्या है वो तो पलपल बदलती है प्रेम से रहो दोस्तो जरा जरा सी बात पर रूठा नहीं करते मत्ते वही सुन्दर दिखते हैं जो साख से तूड़ा नहीं करते समझदार एक मैं हूँ बाकी सब नादान बस इसी भ्रम में घूम रहा आजकल हर इंसान रात नहीं होगी तो सुबह का मात्तो ही नहीं होगा दुख के बादल नहीं आएंगे तो सुख का अनुभव ही नहीं होगा तुमसे बिछड़े तो मालूम हुआ कि मौत भी कोई चीज है जिन्दगी तो वो थी जो हम तेरी महफिल में गुजारा है दड़िया बनकर किसी को डुआना बहुत आसान है मगर जड़िया बनकर किसी को बचाए तो कोई बात है कास आपकी सूरत इतनी प्यारी ना होती कास आप से मुलाकात हमारी ना होती सपनों में ही देख लेते हम आपको तो आज मिलने की इतनी बेकडारी ना होती गलत फाहमी का एक पल इतना जहरीला होता है जो प्यार भड़े सौ लमों को एक पल में भुला देता है दिल से निबाया जाय तू दूर्ड है मुझसे और पास भी है तेरे कमी का एहसास भी है दोस्त हमारे लाखोँ है इस जहां में पर तू प्याड़ा भी है और खास भी है हर बात पर तुम्हारी जो जूटी वाहवाह करेंगे देख लेना एक दिन वही तुम्हें तबाह करेंगे मौका देने वालों को धोखा और धोखा देने वालों को मौका कभी भी नहीं देना चाहिए